सो गाइस, कैसे आप सभी, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं आपके लिए science की क्लासेस भी प्रोवाइड कराने वाला हूँ, science के क्वेश्चन आपके लिए लाने वाला हूँ। तो फाइनली आज से आपको science की क्वेश्चंस भी मिलने वाले हैं, science के की क्लासेस भी आपको मिलने वाली है। यहाँ पर आपको 1500 I am P question provide किए जाएंगे। यहाँ पर 1500 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि आपकी सभी एग्जाम्स के लिए, जितनी भी एग्जाम जिनमें science आता है, चाहे आप एमपी की एग्ज़ाम ले लीजिए, व्यापम या फिर व्यापम की Mp police constable, SI, jail प्रहरी या फिर एमपी पीएससी या फिर सेंट्रल की एग्ज़ाम जितनी भी होती है जिनमें science पूछा जाता है, आपके लिए यहाँ पर ये science बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आया हूँ। तो पंद्रह सौ प्लस क्वेश्चन है, आपको हर वीडियो में तीस क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो स्टार्ट कर देते हैं। इसी के साथ हमारी जो क्लासेस, मैथ्स की क्लासेस, एमपी जीके की, हिंदी की, MP jail prahari previous year question paper और MP police constable previous year question paper, सारी क्लासेस चल रही है। आप इनमें से अगर कोई एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वो क्लासेस ज़रूर देखें। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, दो धातु जिन्हें छुरी से काटा जा सकता है। यहाँ पर आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही प्रोवाइड किए जाएंगे क्वेश्चन और आंसर। तो दो धातु जिन्हें छुरी से काटा जा सकता है, तो ये धातु कौन कौन सी है? सोडियम और पोटेशियम, दो ऐसी धातुएं हैं जिनको छुरी से काटा जा सकता है। Two metals that can be cut with a knife are. आप अगर इंग्लिश मीडियम से हैं तो यहाँ पर आपके लिए बहुत अच्छी बात है, इंग्लिश में भी आपको मिल जाएगा पूरा कंटेंट। यहाँ पर आप इसकी Pdf भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। निम्नलिखित द्रवों में से कौन विद्युत का सर्वोत्तम चालक है? यहाँ पर चार द्रव दिए हुए हैं जिनमें से कौन सा विद्युत का सर्वोत्तम चालक है? तो दाहक सोडा जो है वो विद्युत का सर्वोत्तम चालक हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, खरपतवार हटाने और मिट्टी को ढीला करने के लिए उपयोग किए जाने वाला सरल यंत्र कौन सा है? तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, कुदाल जो है ये आपका खरपतवार हटाने और मिट्टी को ढीला करने के लिए उपयोग किया जाने वाला सरल यंत्र है। अगला क्वेश्चन है कि एक प्लास्टिक का स्केल, एक प्लास्टिक का स्केल सूखे बालों से रगड़ने के बाद कागज़ के टुकड़ों को आकर्षित करता है। हमने देखा है, हम जब पहले क्लासेस में पढ़ते थे स्केल को हम बाल से घिस लेते थे और कागज़ के टुकड़े उसमें चिपक जाते थे। तो यहाँ पर वो कह रहा है कि आकर्षित करता है क्योंकि वह धारण करता है। क्या धारण कर लेता है वो? वो ऋणावेश धारण कर लेता है, नेगेटिव चार्ज आ जाता है उस स्केल में, तो इसलिए वो कागज़ के टुकड़ों को आकर्षित करता है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सी वाहिकाएं सी ओ टू युक्त रक्त को शरीर के सभी भागों से हृदय की ओर ले जाती है? देखिए, इससे यह आंसर हो जाएगा शिराएं। शिराएं जो है ये सी ओ टू युक्त रक्त को शरीर के सभी भागों से हृदय की ओर ले जाती है, यानी अशुद्ध रक्त को। अगर बात करें अशुद्ध रक्त को हृदय में ले जाती है शिराएं, ये आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन इस टाइप्स का आता है कि अशुद्ध रक्त को हृदय की ओर कौन सी वाहिकाएं ले जाती है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा शिराएं। क्वेश्चन इस टाइप से भी आ सकता है। अगला क्वेश्चन है कि बल जो वस्तु की गति का विरोध करता है क्या कहलाता है? कौन सा बल जो वस्तु की, ये वस्तु है ये चल रही है, इसकी गति का विरोध करता है, ये हो जाता है घर्षण बल, घर्षी बल, फ्रिक्शनल फोर्स हो जाता है। अगला क्वेश्चन है कि गर्मी में दूध दही में जल्दी परिवर्तित होता है। गर्मी के दिनों में दूध दही में जल्दी परिवर्तित होता है, क्यों होता है ऐसा? क्योंकि तापमान की वृद्धि होने से बैक्टीरिया की वृद्धि हो जाती है। अगर आपने पढ़ा हो तो जो बैक्टीरिया है, तापमान बढ़ता है तो बैक्टीरिया का जो आवागमन है वो बहुत तेज़ी से हो जाता है और तेज़ी के कारण यहाँ पर जो दूध है वो दही में जल्दी परिवर्तित हो जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट की तापमान की वृद्धि होने से बैक्टीरिया की वृद्धि बढ़ती है, यानी ज़्यादा बैक्टीरिया होंगे तो जल्दी जल्दी काम करेंगे, ज़्यादा बैक्टीरिया ज़्यादा काम करेंगे तो इसलिए दूध दही में जल्दी परिवर्तित हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि एक विद्युत परिपथ के घटक हैं। आपके पास यहाँ पर चार ऑप्शन है, इनमें से कौन-कौन से विद्युत परिपथ के घटक हैं? चालन तार, स्विच, बैटरी या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर चालन तार भी विद्युत चालक परिपथ का घटक है, स्विच भी और बैटरी भी। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है कि जब हम अपने दाएँ हाथ की उंगली को अपनी बाईं कलाई के अंदर की तरफ रखते हैं तब हम धमक गतिविधियों को महसूस करते हैं, जिसे नाड़ी कहते हैं। यह किस कारण होता है? देखिए धमक गतिविधि यानी कि ट्रबलिंग मूवमेंट, तो यहाँ पर ये किस कारण से होता है? तो ये धमनियों में रक्त प्रवाह के कारण होता है। क्या बोल रहे हैं? जब हम अपने दाएँ हाथ की उंगली को अपने बाएँ हाथ की कलाई के अंदर की तरफ रखते हैं तब धमक गतिविधि को महसूस करते हैं, जिसे नाड़ी कहते हैं। नाड़ी आपने सुना होगा, जैसे कभी कोई आ, किसी को चेक करते, डॉक्टर भी चेक करते हैं, नाड़ी चेक करते हैं, तो किस कारण होता है? धमक गतिविधि यानी कि स्पंद होता है, यहाँ पर धक धक होता है, तो यहाँ पर ये धमनियों में रक्त प्रवाह के कारण होता है ऐसा। अगला क्वेश्चन आ जाता है कि आ, कौन सा अम्ल प्रोटीन अणुओं का निर्माण खंड है? कौन सा अम्ल प्रोटीन अणुओं का निर्माण खंड है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा एमिनो अम्ल जो है वो प्रोटीन अणुओं का निर्माण खंड है।
अगला क्वेश्चन है, पोलियो के उन्मूलन में भारत सरकार द्वारा की गई पहल का नाम है। भारत सरकार द्वारा पोलियो उन्मूलन के लिए एक पहल स्टार्ट की गई थी, इसका नाम क्या है? पोलियो प्रतिरक्षण कार्यक्रम। यहाँ पर आपका हिंदी में कुछ मिस्टेक्स हो सकते हैं लिखने में, क्योंकि जब टाइप करते हैं तो कुछ चीज़ें ऑटोमेटिक करेक्ट करेक्ट हो जाती है, तो वो कुछ मतलब आपने देखा होगा बहुत बार हम क्या लिखना चाहते हैं वो क्या लिखा जाता है, तो इसका आंसर कहीं कहीं पर अगर हिंदी में मिस्टेक हो तो आप इंग्लिश चेक कर लिया करें, बाकी मैं यहाँ पर बोल ही रहा हूँ तो आप समझ जाएंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा पोलियो प्रतिरक्षण कार्यक्रम। अगला क्वेश्चन है कि नालियों का जाल ट्रेकिया कहलाता है, यह किसका श्वसन तंत्र है? नलियों, सॉरी नलियों का जाल, नालियाँ नहीं, नलियों का जाल ट्रेकिया कहलाता है, यानी कि यह किसका श्वसन तंत्र है? तो ये कीट का श्वसन तंत्र है। ट्रेकिया जो है वो कीटों का श्वसन तंत्र है। अगला क्वेश्चन है, पाचन तंत्र का वो कौन सा भाग है जो बिना पड़े खाद्य पदार्थ से जल और कुछ लवण अवशोषण में सहायता करता है? बिना पड़े नहीं है ये। Which part of the digestive system helps in absorption of the of water and some salts from the undigested food? पड़े है ये, पड़े मतलब पड़ा हुआ, पड़ा खाद्य पदार्थ से जल और कुछ लवण के अवशोषण में सहायता करता है। तो ये वृहद आंत है, लार्ज इंटेस्टाइन जो है वो पड़े हुए, पड़े हैं ये, पड़े नहीं है, ये वाला पड़े है, देखिए पड़े, ये वाला पड़े, पड़े हुए जब हम, हम बोलते हैं तो वृहद आंत हो जाएगा यहाँ पर आपका आंसर। अगले क्वेश्चन है कि एक परिपथ में अत्यधिक धारा का कारण है। एक परिपथ में अत्यधिक धारा का क्या-क्या कारण हो सकता है? विलगन के टूट-फूट के कारण तारों को अप्रत्यक्ष रूप से छूना, एक ही गतिका से कई उपकरण जोड़ने से, ए और बी दोनों और विद्युत दाब उपचायन। तो यहाँ पर आपका ए और बी दोनों आंसर हो जाएगा। पटाखा विनिर्माण कारखाने में अग्नि दुर्घटना की स्थिति में आप अग्नि रक्षक को अग्नि बुझाने बुलाने के लिए किस नंबर को डायल करेंगे? किस नंबर को डायल करेंगे यहाँ पर आप? 101 को। ये सेंट्रल हेल्पलाइन है। अगला क्वेश्चन है, पानी में रखा मार्बल बड़ा दिखाई देता है। पानी में रखा मार्बल बड़ा दिखाई देता है क्योंकि पानी इस रूप में कार्य करता है। मतलब किस रूप में कार्य करता है, आपके पास यहाँ पर ऑप्शन है। तो देखिए पानी में रखा मार्बल हम जब जब भी देखते हैं पानी में कुछ अगर सामान रखा रहता है, मार्बल यानी कि वो एक पत्थर रहता है, टाइल्स टाइप का, तो उसकी बात कर रहा हूँ, वो बड़ा दिखाई देता है। तो वहाँ पर उस टाइम पे जब हम देखते हैं उसको तो पानी किसका कार्य करता है वहाँ पर। तो यहाँ पर आपका जो अवतल लेंस, उत्तल लेंस, आवर्धक लेंस या फिर बी और सी दोनों, उत्तल लेंस और आवर्धक लेंस दोनों का कार्य यहाँ पर करता है। जल जो है उस टाइम उत्तल लेंस और आवर्धक लेंस दोनों का कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा वर्णक रक्त में ला, लाल रंग देता है? कौन सा वर्णक रक्त में लाल रंग देता है? तो serum globin, serum albumin, haemoglobin या प्लाज्मा प्रोटीन। तो हीमोग्लोबिन के कारण ही रक्त का जो रंग है वो लाल होता है, आप सभी को पता होगा वैसे नॉर्मली। अगला क्वेश्चन है, जब कांच को रेशम के द्वारा रगड़ा जाए तब कांच द्वारा अर्जित आवेश सांकेतिक रूप में माना जाएगा। सांकेतिक रूप में कांच कौन सा आवेश अर्जित करता है? तो वो धनात्मक आवेश अर्जित कर लेता है जब रेशम के द्वारा कांच को रगड़ा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि क्रोमियम को पदार्थों जैसे कार के भाग, साइकिल के हैंडल, रसोई चूल्हा एवं स्नानागार फिटिंग के विद्युत लेपन में वरीयता देने के निम्न में से कौन सा कारण नहीं है? निम्न में से कौन सा कारण नहीं है? मतलब क्या क्या कारण है? क्रोमियम का रूप चमकदार है, क्रोमियम में संचार नहीं होता, क्रोमियम खरोंचों को रोकती है, क्रोमियम लोहे की तुलना में सस्ती धातु है। ऐसा नहीं है, क्रोमियम लोहे की तुलना में सस्ती धातु नहीं है। ये मतलब ये कारण नहीं है इसका, ये ये कारण है। क्रोमियम का रूप चमकदार है, इस कारण से करते हैं। क्रोमियम संचार नहीं होता है, क्रोमियम खरोंचों को रोकती है। अगला क्वेश्चन है कि चक्रवात के बारे में सही कह कथन को पहचानिए। चक्रवात के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही है? उच्च दबाव दाब क्षेत्र के आसपास उच्च गति हवाएँ परिचालित होती है। जब चक्रवात आता है तो ऐसा होता है क्या? दूसरा है कि भारत के समुद्र तट चक्रवात के सुबोध नहीं है, ऐसा है क्या? तीसरा है कि दक्षिणी गोलार्ध में वायु की दिशा दक्षिणावर्त होती है और उत्तरी गोलार्ध में वायु की दिशा वामावर्त होती है। चौथा है कि वायु की दिशा दोनों गोलार्धों में दक्षिणावर्त होती है। तो इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा कि दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिणावर्त और उत्तरी गोलार्ध में वामावर्त होती है, यानी क्लॉकवाइज साउथ में और एंटी क्लॉकवाइज होती है नॉर्थ में। यहाँ पर इंग्लिश में भी क्लॉकवाइज लिखा गया है, इसको एंटी क्लॉकवाइज करना है। एंड एंड हो गया दो बार। अगला है कि लंबे पेड़ की वे शाखाएँ जो दूसरे पेड़ों पौधों पर छत की भांति दिखाई देती है वे होंगी। वे क्या होती है? तो वो पेड़ के वितान के नीचे का भाग होता है। अगला क्वेश्चन है कि शुद्ध जल में यह घोलकर, शुद्ध जल में यह, यह मतलब यहाँ पर आपके जो ऑप्शन दिए हैं वो घोलकर विद्युत का संचालन किया जाता है।
शुद्ध जल में यह घोलकर विद्युत का संचालन किया जाता है। तो साधारण लवण यानी कि नमक को घोलकर विद्युत का संचालन किया जा सकता है। यानी कि देखिए शुद्ध जल जो है उसमें करंट थ्रो नहीं होगा, वहाँ पर आपका जो करंट है उसके लिए आपको अशुद्ध जल चाहिए रहेगा, उसमें से ही करंट पास हो सकता है। अगला क्वेश्चन है कि पार्क की स्लाइडों को नरम पालिश किया जाता है ताकि घर्षण में वृद्धि हो, घर्षण में कमी हो या आकर्षक दिखाई दे और घर्षण पूरी तरह से दूर हो, घर्षण में कमी हो, इसके कारण इनको नरम पालिश की जाती है। अगला क्वेश्चन है कि प्लास्टिक के पात्र या कांच की शीशियों में नहीं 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 आचारों को सॉरी आचारों को प्लास्टिक के पात्र या कांच की शीशियों में क्यों संग्रह किया जाता है, एल्यूमिनियम के पात्रों में क्यों नहीं किया जाता? आपने भी घरों में देखा होगा कि जब आचार जो डाला जाता है वो बर्नी में भरा जाता है जो कि चीनी का पात्र होता है, या फिर कांच के पात्र में भरा जाता है, या प्लास्टिक के पात्र में भरा जाता है। एल्यूमिनियम के पात्र में नहीं भरा जाता, आपने कभी नहीं देखा होगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कांच और प्लास्टिक के पात्रों में जब आचार को रखा जाता है तो हम उसे देख सकते हैं। ऐसा है क्या? बिल्कुल ऐसा है, हम देख सकते हैं उसको। प्लास्टिक और कांच के पात्र हल्के होते हैं और संभालने में आसान होते हैं। नहीं, कांच के बर्तन तो भारी होते हैं वैसे, है ना। तीसरा है कि प्लास्टिक और कांच के पात्रों का उपयोग के बाद पुनर्चक्रण किया जाता है, ये तो कोई फैक्ट ही नहीं हुआ भैया। चौथा है कि क्योंकि आचार में उपस्थित जो अम्ल है वो एल्यूमिनियम के साथ रासायनिक क्रिया कर लेता है, ये फैक्ट है इसका, इस कारण से एल्यूमिनियम के बर्तन में नहीं रखा जाता। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। स्वपरागण इसे संबोधित करता है। यहाँ पर आपका क्वेश्चन है कि स्वपरागण इसे संबोधित करता है, मतलब इनमें से किसे संबोधित करता है? पराग का परागकोश से अन्य फूलों के अंडाशय में अनुचित्रण। अगला है कि उसी फूल के पराग का पराग कोश से बिंदु में अनुचित्रण, योनि छिद्र में अनुचित्रण। दूसरे फूल के पराग का पराग कोश से बीजांड में अनुचित्रण, या फिर स्त्री गेमेट का पराग कोश से उसी फूल के बिंदु में अनुचित्रण। तो आंसर आपका यहाँ पर होगा उसी फूल के पराग का पराग कोश से बिंदु में अनुचित्रण। ये जो क्वेश्चंस हैं आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और science के जो क्वेश्चन हैं, देखिए science को आपको याद करना ही पड़ेगा, आप यहाँ पर टेक्निक नहीं अपना सकते कोई भी, यहाँ पर आपके लिए इसके लिए कोई मेथड नहीं है, आपको याद ही करना पड़ेगा। क्वेश्चन अगर आता है और आपको ये जैसे चार ऑप्शन दिए हुए आपको नहीं पता कि क्या सिस्टम है, तो आप यहाँ पर एलिमिनेट वाला सिस्टम भी नहीं अपना सकते, क्योंकि यहाँ पर अलग-अलग चीज़ें दी होती ज़्यादातर। अगर आपको चीज़ें पता है तो ही आप एलिमिनेट वाला प्रोसेस अपना सकते हैं। तो आपकी Mp police constable jail प्रहरी की अभी वैकेंसी आने वाली है, तो उसके लिए तो आपको science बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। एम पी एस आई भी आएगी, उसके लिए भी इम्पोर्टेंट रहेगा science. M P P S C का प्री तो हो ही गया है, मेंस में आपका science यहाँ से इतना इम्पोर्टेंट नहीं बनता है, तो मेंस के लिए मैं नहीं कहूँगा। और बाकी जो दूसरे एग्ज़ाम जैसा कि मैंने आपको बताया सेंट्रल की, उनके लिए भी आपके लिए ये जो क्वेश्चन है वो इम्पोर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है कि आ, काई और पर्णांग पुनरुत्पादित होते हैं, किस कारण से होते हैं? मुकुलन से, विखंडन से, बीजाणु निर्माण से या कर्तन से। तो ये बीजाणु निर्माण से, काई आपने देखी होगी, काई जम जाती पानी के अंदर, तो ये बीजाणु निर्माण से इनका पुनर्निर्माण होता है। अगले क्वेश्चन है, गंभीर अभ्यास के दौरान पेशी ऐंठन इसके संचयन के कारण होते हैं। तो किसके संचयन के कारण होते हैं? एल्कोहल के संचयन के कारण, कार्बन डाइऑक्साइड के संचयन के कारण, लैक्टिक एसिड और कार्बन डाइऑक्साइड के कारण, या फिर केवल लैक्टिक एसिड। तो केवल लैक्टिक एसिड के कारण जो है वो ऐंठन होती है। दाब की एसआई इकाई क्या है? तो दाब की एसआई इकाई पास्कल है, सभी को पता होगा नॉर्मली। एसआई इकाई भी पूछ सकते हैं आपसे, एमएलटी मान भी पूछ सकते हैं आपको, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आगे आगे आप, आपके क्वेश्चन आएंगे। अगला है कि क्वेश्चन है, यह सुनिश्चित करने के लिए कि लोग गीले स्नानाघर में नहीं फिसले, फिसलन रोधी टाइल्स प्रयुक्त की जाती है। क्यों की जाती है? पैरों और फर्श के बीच घर्षण को कम करने के लिए, या फर्श और पैरों के बीच घर्षण को वृद्धि करने वृद्धि करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। फिसलन युक्त फिसलन रोधी फिसलन रोधी टाइल्स का प्रयोग किया जाता है। अगला और तीसवा क्वेश्चन, जैसे कि हमें हर वीडियो में हम तीस क्लासेस आपको तीस क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराएंगे, पंद्रह सौ प्लस क्वेश्चन हैं। जितनी भी क्लासेस रहेगी उनकी मैं प्लेलिस्ट बना दूंगा, तो आपको बहुत आसानी रहेगी यहाँ पर सारे videos देखने में। अगर आप बाद में जुड़े हैं, मान लीजिए मैं आज वीडियो बना रहा हूँ, आज नहीं जुड़े हैं, आप बाद में जुड़े हैं, तो आपको सारे videos एक साथ मिल जाएंगे, उनकी Pdf भी उनके लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप Pdf डाउनलोड करके notes बना लें। हृदय का कौन सा भाग शरीर के विभिन्न भागों में रक्त को भेजता है? कौन सा भाग? देखिए वहाँ पर हमारा क्वेश्चन था एक कि अशुद्ध रक्त को हृदय में कौन सी वाहिकाएं लाती हैं, तो और यहाँ पर आपका क्वेश्चन है कि हृदय का कौन सा भाग शरीर के विभिन्न भागों में रक्त भेजता है। हृदय के जो भाग रहते हैं उनका अलग-अलग काम रहता है, तो जो निम्न अर्ध भाग है वो शरीर के विभिन्न भागों में रक्त को भेजता है। तो यहाँ पे हमारे क्वेश्चन खत्म हो जाते हैं। और हमारा जो Telegram channel है copsacademy नाम से हमारा Telegram channel है, अगर आप टेली, टेलीग्राम चलाते हैं तो वहाँ पर आपको जैसे ही मैं videos चैनल पर आते हैं तो उनकी लिंक वहाँ पर दे, दे, दे देता हूँ, और वहाँ पर आपके जो Pdf हैं, जो हमारी क्लासेस उनके Pdf है वो वहाँ पर हम अवेलेबल कराते हैं।
और भी इंफॉर्मेशन आपको दी जाती है वहाँ पर कुछ चीज़ों की, तो वो भी आप Telegram channel भी ज्वाइन कर लें। आई होप कि आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। फेसबुक पेज भी हमारा copsacademy, अगर आप फेसबुक ज़्यादा चलाते हैं तो आप हमारा फेसबुक पेज भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर भी हमारा फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं, copsacademy नाम से वो भी है। तो आपको वीडियो समझ में आया, क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर समझ में आया तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और मैं आपको अ-, अगले वीडियो में से एक क्वेश्चन आपको दिया करूँगा। एक क्वेश्चन वो क्वेश्चन रहेगा जो पिछले मेरे पढ़ाई हुई क्लासेस में से रहेगा, यानी कि मैंने आज जो पढ़ाई थी इस क्वेश्चन, हो सकता है इसी में से रहे अगली बार का जो क्वेश्चन है वो, या फिर जैसे जैसे हम आगे बढ़ते आएंगे तो आपके क्वेश्चंस आपको मैं दूंगा होमवर्क के रूप के रूप में, ताकि मुझे भी पता चले कि आप पढ़ रहे हैं, आप कितने पानी में हैं। तो चलिए, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आपने, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।